साच बराबर तब नहीं जूट बराबर पाँ जाके हिर्दे साच है ताके हिर्दे आप प्रभु जी आप मेरे खुशर जी आप परम्भिनावर मेशर जी आप साच बराबर तब नहीं जूट बराबर पाँ जाके हिर्दे साच है ताके हिर्दे आप प्रभु जी आप जगत पिता जी आप परमेशर जी मेरे आप मेरे परम शंती दाता परम दयालू परोपकारी साच बराबर तब नहीं साच बराबर पाँ जाके हिर्दे साच है ताके हिर्दे आप साच के साच कोई तब नहीं और जूट के समान कोई पाप नहीं जिसके हिर्दे में सत्य निवास को तब है तो उसके हिर्दे में आपको इसमें कोई शक नहीं तब के लिए कहाई है जो सत्य बोल दे उससे बढ़ा कोई तब नहीं तब लाजी ने कितना आसान कर दिया था तब को तब बोलो तब पाप जूट बराबर पाप नहीं कोई पाप मैं किया हो बस जूट बोला नहीं बस पाप कर दिया आपने अपराद होगी लगरी में परवेश कर दिया जाके हिर्दे साच है जिसके हिर्दे में साच है सत्त है उसके वाणी में भी होगा उसके करम में भी होगा उसके ससकार में भी होगा उसके परिवार में भी होगा उसके गली में भी होगा उसके शहर में भी होगा उसके जीले में भी होगा उसके प्रदेश में भी होगा उसके देश में भी होगा उसके जिसके हिर्देवे सत्यवास करता हो सद्द्वा एहरता है योगता है जगे है पावन पात्रता है जाहां स्रीहर मेरा स्रीशर जहां पात्रते ही हैं अमेजा से करते थे अमेजा करते रहेंगे कितना आसान कर दिया था कमेज दाजी ने सब सच बोलो सब छूट बोलो इस वाफ हो गया और सोचिए जिसके हिर्दय में सच बोलो दुमिया के साले पातु वहां विराज जाते हैं इसलिए दोस्तों अगर सत्यूग में जाना है तो हिर्दय में सत्य को बताना होगा और यहीं बात कभी दाज जी कह गए और यहीं बात कल की आवतार जी को बेहां कि कहना हुगा दोस्तों कमेट करके बताएं आपको कैसा लगा मेरे वीडियो हर रोज शाम को कोशिश करूंगा एक किसी बार्म किरता कि या ऐसे ही किसी नहां परमग्यानी थारी दिए दो हो है जाए